नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar के 80 रूटों पर चलेंगी नई बसें। विशेष राज्य के दर्जे को लेकर केंद्रीय वित्त मंत्री ने कर दिया सब कुछ क्लियर। आज से शुरू हुई Upendra Kushwaha की दो दिवसीय बैठक। विपक्षी एकता को लेकर जगदानंद सिंह का बड़ा बयान। भारत के लिए कठिन हुई सेमीफाइनल में पहुंचने की राह। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के 80 रूटों पर चलेंगी नई बसें। बहुत जल्द ही Bihar के लोगों का आवागमन और भी आसान होने वाला है। बता दें कि Bihar परिवहन विभाग के द्वारा राज्य के 80 नए रूटों पर बसों का परिचालन किया जाना है। इसके लिए राज्य परिवहन निगम की ओर से परिवहन विभाग को प्रस्ताव भेज दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार 80 नए रूटों में 22 किलोमीटर से लेकर 238 किलोमीटर तक लंबे मार्गों का निर्धारण किया गया है। हालांकि इन मार्गों पर बसों के परिचालन के लिए परमिट लेना जरूरी होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन रूटों पर बसों का परिचालन शुरू होगा उनमें आलमपुर, कतरी सराय, खड़गपुर और बरदाहा से पटना के लिए होंगी। इसके अलावा मौना से खजूरा बाजार, संडा से खजूरा बाग, औरंगाबाद से आरा, हसपुरा से मुंडेश्वरी, जमुई से पटना समेत कई मार्ग शामिल हैं। विशेष राज्य के दर्जे को लेकर केंद्रीय वित्त मंत्री ने कर दिया सब कुछ क्लियर। Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा लगातार केंद्र से मांग की जा रही है, लेकिन अब इस मामले को लेकर केंद्रीय वित्त मंत्री के द्वारा सब कुछ क्लियर कर दिया गया है। बता दें, केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के द्वारा उड़ीसा के भुवनेश्वर में मीडिया से बातचीत करते हुए यह साफ कर दिया गया है कि अब देश में किसी भी राज्य को विशेष दर्जा देने की मांग पर केंद्र की ओर से विचार नहीं किया जाएगा। बता दें कि निर्मला सीतारमन के इस बयान का समर्थन Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम सुशील कुमार मोदी के द्वारा भी किया गया है और कहा गया है कि निर्मला सीतारमन के द्वारा जो भी कहा गया है वह आयोग की राय थी। Teaching Learning मटेरियल मेले को लेकर शिक्षा विभाग ने की अपील। Teaching Learning मटेरियल मेले को लेकर शिक्षा विभाग के द्वारा क्लास एक से लेकर क्लास पाँच में पढ़ा रहे सभी शिक्षकों से अपील की है और कहा है कि सभी शिक्षक इस मेले में जरूर से जरूर भाग ले। इसके साथ ही विभाग के द्वारा शिक्षकों को यह भी जानकारी दी गई है कि इस मेले में भाग लेने वाले शिक्षकों को प्रमाण पत्र भी दिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि टीचर लर्निंग मटेरियल मेला में शिक्षक बिना किसी अतिरिक्त खर्च के विज्ञान तथा गणित विषयों की पढ़ाई को मॉडल के माध्यम से बच्चों के सामने प्रस्तुत कर सकते हैं। मालूम हो कि इस मेले का आयोजन शिक्षा विभाग के द्वारा राज्य के सभी प्रखंडों में किया जा रहा है। इस मेले में सरकारी स्कूल में पढ़ाने वाले शिक्षक और शिक्षिकाओं द्वारा अपने शैक्षणिक मॉडल के माध्यम से अपनी बौद्धिक क्षमता तथा दक्षता का भी प्रदर्शन किया जाता है। BSF में तैनात Begusarai के शहीद जवान को लोगों ने नम आंखों से दी विदाई। BSF में तैनात Begusarai के रहने वाले सुबोध कुमार का शव बीते दिन उनके पैतृक गांव बछवाड़ा प्रखंड के नारीपुर लाया गया, जहां उनके अंतिम दर्शन के लिए हजारों की संख्या में लोगों की भीड़ देखने को मिली। इस दौरान लोगों द्वारा नम आंखों के साथ भारत माता की जय और सुबोध कुमार अमर रहे के नारे लगाए गए। वह इस दौरान उनके अंतिम दर्शन करने को लेकर Bihar विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा और बछवाड़ा के विधायक सुरेंद्र महतो भी पहुंचे थे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सुबोध कुमार की मौत एक सड़क दुर्घटना में हो गई थी। मिली जानकारी के अनुसार सुबोध कुमार बुधवार शाम को अपने दो दोस्तों के साथ खाना खाकर लौट रहे थे और उसी दौरान अनियंत्रित ट्रक के द्वारा उन्हें ठोकर मार दी गई, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया, लेकिन शुक्रवार की देर शाम उनकी मौत हो गई।
नालंदा पुलिस की साइबर ठगों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। Bihar में लगातार साइबर अपराधी अपना पांव पसारते जा रहे हैं, वहीं इन पर लगाम लगाने के लिए भी पुलिस के द्वारा जी तोड़ कोशिश की जा रही है। बता दें कि पुलिस के द्वारा उनके पास से अलग अलग बैंकों के 108 एटीएम कार्ड, कार्ड क्लोन करने वाले स्कैनर, मोबाइल व अन्य चीजें बरामद की गई है। इस मामले को लेकर थाना अध्यक्ष सुबोध कुमार के द्वारा बताया गया है कि इनमें से दो बदमाश पहले भी जेल जा चुके हैं और फिलहाल अन्य का आपराधिक इतिहास खंगाला जा रहा है। आज से शुरू हुई Upendra Kushwaha की दो दिवसीय बैठक। कुछ दिनों पहले जेडीयू नेता Upendra Kushwaha के द्वारा पटना स्थित सिन्हा लाइब्रेरी हॉल में दो दिवसीय बैठक की घोषणा की गई थी, जिसकी शुरुआत आज से हो गई है और जो कल यानी कि 20 फरवरी तक चलेगी। इस बैठक को लेकर Upendra Kushwaha के द्वारा जेडीयू के कार्यकर्ताओं और महात्मा फूले परिषद के सदस्यों को खुला पत्र जारी कर यह कहा गया है कि जदयू के लोग जो भी समर्पित और निष्ठावान साथी है, जिनके मन में इस बात की चिंता है कि पार्टी को कैसे बचाया जाए, वे सभी इस बैठक में शामिल हो। उनके साथ बैठकर इस बैठक में इस पर मंथन किया जाएगा कि ऐसा क्या किया जाए कि जदयू को मजबूत बनाया जाए और उसे बचाया जा सके। हालांकि इसके साथ उन्होंने यह भी कहा कि इस बैठक के लिए हमने किसी को विशेष रूप से आमंत्रित नहीं किया है। जो भी इस बैठक में शामिल होना चाहते हैं वह अपनी मर्जी से शामिल हो सकते हैं। अब Jeevika Didi के ऊपर जनसंख्या नियंत्रण का आया जिम्मा। Bihar में आए दिन जीविका दीदियों को नई नई जिम्मेदारी सौंपी जाती है। इसी के तहत अब जीविका दीदियों को Bihar में जनसंख्या नियंत्रण की जिम्मेदारी सौंपी गई है, जिसमें वे महिलाओं को परिवार नियोजन के लिए प्रेरित करती नजर आएंगी। बता दें कि प्रायोगिक तौर पर इस पहल की शुरुआत सबसे पहले पांच जिलों में की जाएगी और उसके बाद आने वाले वित्तीय वर्ष में से अन्य तैंतीस जिले में भी विस्तार करना शुरू कर दिया जाएगा। बता दें कि फिलहाल जिन पांच जिलों में इसकी प्रायोगिक शुरुआत की गई है उसमें औरंगाबाद, जहानाबाद, शेखपुरा, लखीसराय व शिवहर के दो दो प्रखंड शामिल है। इस बाबत समझौते को लेकर बहुत जल्द ही Jeevika Didi और स्वास्थ्य विभाग के बीच समझौता पत्र भी हस्ताक्षर किया जाना है। Motihari में तीन दिवसीय कृषि कल्याण एवं पशु आरोग्य मेला की हुई शुरुआत। बीते दिन से Motihari में राजेंद्र कृषि केंद्रीय विश्वविद्यालय के द्वारा आयोजित तीन दिवसीय कृषि कल्याण एवं पशु आरोग्य मेला की शुरुआत हो गई है। बता दें कि मेला का उद्घाटन केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी, पूर्व केंद्रीय कृषि मंत्री राधा मोहन सिंह और विप में नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा किया गया है। बता दें कि मेला का उद्घाटन करने से पहले इन तीनों पूर्व नेताओं के द्वारा महात्मा गांधी समेकित अनुसंधान केंद्र में महात्मा गांधी की झांकी का भी लोकार्पण किया गया। इस दौरान केंद्रीय कृषि राज्य मंत्री कैलाश चौधरी और नेता प्रतिपक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा समारोह को संबोधित भी किया गया। विपक्षी एकता को लेकर जगदानंद सिंह का बड़ा बयान। देश भर में विपक्षी एकता को लेकर राष्ट्रीय जनता दल के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह के द्वारा एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा है कि Bihar से विपक्षी एकता का बिगुल फूका जा चुका है। इसको देखकर बीजेपी के लोग भी अब घबराने लगे हैं, क्योंकि अब उन्हें भी एहसास होने लगा है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में जनता उन्हें सत्ता से बाहर फेंक देगी। उन्होंने कहा कि देश देख रहा है कि विध्वंसक कौन है और अभिरक्षक कौन है। अब देश को जनता बीजेपी जैसे विध्वंसक पार्टी को सबक सिखाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। आज के समय में देश में लोकतंत्र खतरे में है, संविधान खतरे में है और बीजेपी के लोगों का कहना है कि कुछ हुआ ही नहीं। आप खुद ही देख सकते हैं कि देश में न्यायालय क्या कर रहा है।
विशेष राज्य का दर्जा के मुद्दे पर बीजेपी का नीतीश और लालू से सवाल। Bihar को विशेष राज्य का दर्जा दिलाने की उठ रही मांग को लेकर बीजेपी से राज्यसभा सदस्य Sushil modi के द्वारा नीतीश कुमार और लालू यादव पर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने विशेष राज्य के दर्जा पर वही कहा जो आयोगों की राय थी, और तब Bihar को विशेष राज्य का दर्जा क्यों नहीं मिला जब लालू प्रसाद और नीतीश कुमार केंद्र में ताकतवर मंत्री हुआ करते थे। उन्होंने कहा कि Bihar को जो नरेंद्र मोदी की सरकार के द्वारा एक दशमलव चार शून्य लाख करोड़ रुपए दिए गए हैं वह विशेष दर्जा से अधिक लाभकारी है। बीजेपी नेता ने कहा कि चौदह और पंद्रहवें वित्त आयोग की रिपोर्ट ने विशेष राज्य की अवधारणा को खारिज कर दिया था, लेकिन इसके बावजूद भी नीतीश कुमार लगातार विशेष राज्य का मुद्दा उठाते आ रहे हैं, जिससे यह साफ है कि वह अपनी विफलता पर पर्दा डालने की कोशिश कर रहे हैं। गरीब संपर्क यात्रा छोड़ धरने में शामिल हुए जीतन राम मांझी। बीते कुछ दिनों से Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के नेता जीतन राम मांझी अपनी गरीब संपर्क यात्रा में व्यस्त है, लेकिन इसी बीच मांझी अपनी गरीब संपर्क यात्रा को छोड़ जिले के इमामगंज स्थित गांधी मैदान में बालू बंदोबस्ती रद्द करने के लिए बैठे ग्रामीणों के पक्ष में उनके साथ धरने पर बैठ गए। इसके साथ ही उन्होंने बालू घाटों को रद्द कराने के लिए Bihar के मुख्य सचिव से टेलीफोनिक बात भी की है और निवेदन किया है कि जल्द से जल्द बालू बंदोबस्ती को रद्द कर दिया जाए। इसके साथ ही जीतन राम मांझी के द्वारा ग्रामीणों के ऊपर षड्यंत्र के तहत किया गया मुकदमा को वापस लेने के लिए आईजी डीआईजी से भी बात की गई है। अशोक चौधरी का Upendra Kushwaha पर तंज। इन दिनों लगातार जदयू संसदीय बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष Upendra Kushwaha के द्वारा एक तरफ जहां मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की तारीफ की जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ वे उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की बुराई करने से पीछे नहीं हट रहे हैं। उनके द्वारा उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के खिलाफ दिए जा रहे इस टिप्पणी को लेकर भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी के द्वारा उन पर तंज कसते हुए कहा गया है कि Upendra Kushwaha का दिमागी संतुलन बिगड़ गया है। तेजस्वी यादव मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के अधीन काम कर रहे हैं और दोनों नेताओं के बीच में बढ़िया समन्वय है। दरअसल बीते दिन शनिवार को Upendra Kushwaha के द्वारा कहा गया था कि मुख्यमंत्री जो भी निर्णय लेते हैं वह तेजस्वी यादव पर निर्भर होकर लेते हैं, जिससे ऐसा लग रहा है जैसे Bihar का असली मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ही हों। गिरिराज सिंह का सीएम नीतीश पर हमला। Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की विपक्षी एकता की मुहिम पर निशाना साधते हुए केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह के द्वारा बीते दिन शनिवार को ट्वीट कर उन पर तंज कसा गया। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार ने जो काम सत्रह साल में पूरा नहीं किया उसे वह एक महीने की समाधान यात्रा में करने की सोच रहे हैं। नीतीश कुमार कभी आरजेडी तो कभी बीजेपी में शामिल होकर कभी अपने लिए राजनीतिक विश्वसनीयता हासिल नहीं कर सके और आज देश में विपक्षी एकता का अभ्यास कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जो वह बार-बार कहते हैं उन्हें प्रधानमंत्री बनने का कोई इरादा नहीं है, लेकिन बीजेपी को हराना चाहते हैं। तो मैं उनसे पूछना चाहता हूं कि वह कितने साल तक बीजेपी के साथ रहे थे। गिरिराज सिंह ने कहा कि नीतीश कुमार प्रधानमंत्री बनने के लिए बेताब हैं और प्रधानमंत्री बनने के नाम से उनके मन में लड्डू फूट रहे हैं। भारत के लिए कठिन हुई सेमीफाइनल में पहुंचने की राह। बीते दिन सेंट जॉर्ज पार्क में खेले गए ग्रुप बी के मैच में भारतीय क्रिकेट महिला टीम को इंग्लैंड महिला क्रिकेट टीम से 11 रनों से हार का सामना करना पड़ा। बता दें कि इंग्लैंड के द्वारा भारतीय टीम को एक रनों का लक्ष्य दिया गया था, जिसका पीछा करते हुए भारतीय टीम की ओर से 20 ओवर में पांच विकेट खोकर 140 रन ही बनाया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि भारत ने पहले टॉस जीतकर गेंदबाजी करने का फैसला लिया था। बीते दिन इस जीत के साथ इंग्लैंड सेमीफाइनल में पहुंच गया है और सेमीफाइनल में पहुंचने वाली ऑस्ट्रेलिया के बाद दूसरी टीम बन गई है। वहीं अगर बात भारत की करें तो भारत को अब सेमीफाइनल में पहुंचने के लिए आयरलैंड के खिलाफ होने वाले अगले मुकाबले में जीत हासिल करनी होगी। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी रविवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, रंजीत मिश्रा, नुसरत बनो, कुश कुमार यादव, बाबूलाल मरांडी, सानिया प्रवीण, सैलजा कुशवाहा, चंदन कुमार, अखिलेश यादव, मोटू रंगीला, नुन्नू गोलू कुमार, अनवर करीम खान, शंकर मुखिया, मोहम्मद नौशद राजा, रवि शंकर। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार भारतीय महिला टीम आयरलैंड को हराकर सेमीफाइनल में पहुंच पाएंगी या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।